तो DSSSB की ऑफिशियल वेबसाइट अभी बिल्कुल मेरे सामने है, कुछ देर पहले नोटिफिकेशन आया है इनका। तो नोटिफिकेशन जो जुड़ा हुआ है वो जुड़ा हुआ है आपके एग्जामिनेशन शेड्यूल्स को लेकर के। छः तारीख से लेकर के 18 फरवरी तक पेपर यहाँ पर दिल्ली सरकार करवाएगी। DSSSB की यहाँ पर बात कर रही हूँ। तो ये कह रहे हैं कि डेट्स क्या हैं वो बता देते हैं। छः, सात, आठ, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह फरवरी, ये अभी की कुछ देर की पहले के लेटेस्ट अपडेट हैं। यहाँ पर टीचिंग के कुछ पेपर हैं, जैसे इंग्लिश है, यहाँ पर संस्कृत है और साथ में नॉन टीचिंग के भी पेपर हैं, है ना। तो ये इन्होंने छः तारीख से ये पेपर कहा है कि हम शुरू करेंगे, दो शिफ्ट में पेपर करवाएंगे, साढ़े बारह बजे से और ढाई बजे, ठीक है। तो इसमें आपका नॉन टीचिंग में मैं मोटा मोटा बता देती हूँ, बाकी नोटिफिकेशन शेयर कर दे Telegram चैनल में, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो उसको एक बार देख लीजिएगा ज़रूर पूरी तरीके से। लेबोरेटरी असिस्टेंट है, क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर है, वर्कशॉप कैलकुलेशंस का है, यहाँ पर लेबोरेटरी असिस्टेंट है, सर्विलेंस वर्कर है। और टीचिंग जो है तेरह तारीख को पेपर है यहाँ पर, थर्टीन्थ को, और थर्टीन्थ को दो शिफ्ट में पेपर हो रहा है, नौ बजे सुबह और उसके बाद बारह बजे। तो पीजीटी इंग्लिश का है मेल का, और पीजीटी फाइन आर्ट्स का पेंटिंग का है, और यहाँ पर दो बजे से पेपर हो रहा है पीजीटी संस्कृत का, और शाम को पाँच, माफ़ कीजिएगा दो से पाँच के बीच में ही है पीजीटी संस्कृत का पेपर। तो ये आप मेल का है और उसके बाद फीमेल का है, तो आप ये ध्यान रख सकते हैं। जिन जिन बच्चों ने ये फॉर्म अप्लाई किए हैं तो प्रिपरेशन को थोड़ा सा बूस्टअप कर दीजिए, समय हमारे पास नहीं है। इस नोटिफिकेशन का आने का सबसे बड़ा रीज़न ये भी रहा फेब में, क्योंकि आप सबको ध्यान में होगा कि बोर्ड के एग्ज़ाम्स हैं, फिर उसके बाद इलेक्शंस का माहौल है, तो दिल्ली सरकार बिल्कुल इस चीज़ से चूकेगी नहीं, जहां पर कहीं ना कहीं कैंडिडेट्स को फ़ायदा देने वाली बात उनके लिए रहेगी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अच्छी खबर भी है, है ना, क्योंकि अभी एमआरएस के पेपर से सब लोग फ्री हुए हैं, तो कहीं ना कहीं पेपर सामने है, तो एक गोल भी सामने यहाँ पर ज़रूरी है। अब आते हैं आपके सवाल के ऊपर। काफ़ी सारे बच्चों ने Telegram के ऊपर सवाल पूछा है कि मैम जो टेस्ट सीरीज़ हैं वो कैसे डाउनलोड करें, क्लैशिंग हो रही है डाउनलोड करने में। तो मैं बता दूं कि बड़ा सिंपल है कि उसको Telegram का जो का लिंक चैनल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको उसके थ्रू भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप चाहें तो Google Play Store के माध्यम से जाकर के सीधा Beat the Competition जैसे ही लिखेंगे चैनल का लोगो वहाँ शो करेगा, तो उसके माध्यम से भी आप डायरेक्टली जुड़ पाएंगे। वहाँ से डाउनलोड करके अकाउंट बना करके आप टेस्ट को जो है दे पाएंगे। टेस्ट सीरीज़ जो जुड़ी हुई है, फोर्टी टेस्ट सीरीज़ अभी वहाँ पर अपलोडेड है, चालीस, उसमें और अपडेशन किए जा रहे हैं, डे टू डे जो अपडेट्स हैं वो हम करते रहेंगे। जो जनरल पेपर है वो सबका ही कॉमन है, क्वालिफाइंग इन द नेचर है, चालीस प्रतिशत मार्क्स आवश्यक है, नहीं तो फिर आगे चेक नहीं होगा पेपर, आप सबको ध्यान में होना चाहिए। यूआर कैटेगरी की मैं बात कर रही हूँ, अदर कैटेगरी में थर्टी फाइव परसेंट का क्राइटेरिया रखा गया है, तो सबके लिए ही आवश्यक है। तो जहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज़ में और मॉक टेस्ट में आपको English, Hindi, mathematics, reasoning, teaching methodology, educational जो स्कीम्स हैं वो सब कुछ अपडेटेड आपको मिलने वाली हैं, तो उसको आप एक बार देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जैसे ही आप उसको क्लिक करेंगे तो आपका नेक्स्ट टैब वहाँ पर खुल जाएगा। तो आपके लिए काफ़ी एक अच्छी चीज़ है, आप अपना जो एक इवैल्यूएशन है वो कर सकते हैं।
और सबसे अच्छी बात है कि उसकी जो वैलिडिटी है वो एक साल तक की है तो उसका आप, आपको नुकसान कुछ भी नहीं है। और साथ में वैलिडिटी चेक करने के साथ साथ आप ऑथेंटिकेशन चेक कर पाएंगे कि जो पेपर का पैटर्न है उसके लिए आप कितना प्रिपेयर हो रहे हैं और उसके बिहाफ पे आगे तैयारी आप कर पाएंगे, बिकॉज जो भी वहाँ पर पैटर्न्स अवेलेबल होंगे आपको वो बिल्कुल जुड़े हुए हैं आपके लेटेस्ट अपडेशन के तौर पर। तो ये चीज़ आप काफ़ी ध्यान में रखेंगे। ई एम आर एस के पेपर में भी काफ़ी बच्चों को फ़ायदा यहाँ पर मिला है, तो इसको आप देख लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि मैक्सिमम बच्चे जुड़ पाएँ और चीज़ों को जो है देख पाएँ। This is all about the session everyone. फिर भी कोई सवाल अगर रह गया हो जुड़ा हुआ जो मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं किया है तो बिल्कुल कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। Thank you so much for being with me everyone.